साथ्विया दुनिया एक अभूत्पुर्व डिजिटल रिवालुशन की साक्षी बन रही है और भारत इस रिवालुशन का प्रमुक केंद्र बन कर उब रहा है कुछ साल पहले देश जब भीम यूपी आई और डिजिटल पेमेंट्स की शुरुआत कर रहा था तो कुछ लोगों को लगता था कि छोटे से एक छेत्र तक सिमित रहेगा लेकिन आज हम गाउं गाउं में डिजिटल पेमेंट्स होते देख रहे हैं आज पूरी दुनिया में जितने रियल टाइम डिजिटल पेमेंट्स हो रहे हैं उसमें दुनिया में उसमें 40 परसंट अकेले भारत में हो रहे हैं रेडी पट्रियोड ठेले वाले लोगों से लेकर गाउं गरिब तक डिजिटल पेमेंट्स अब हर व्यक्ति के लिए सहज दिन्चरिया का हिस्सा बन रहा है जब देश में इनोवेशन और एडप्टेशन की इतनी स्वाभाविक शमता हो तो जस्टिस डिलिवरी में टेक्नोलोजी की इस्तिवाल के लिए इससे बहतर समय नहीं हो सकता है मुझे खुशी है कि सुप्रिम कौट के निर्दशन में देश की नियाए ववस्ता इस दिशा में तेजी से आगे बढ़ रही है इक कौट मिशन के तहट देश में वर्चुल कौट शुरू की जा रही है ट्राफिक वावलेशन जैसे अपराधों के लिए 2400 गंटे चलने वाली कौट से काम कर रहा शुरू कर दिया है लोगों की सुविधा के लिए कौट में वीडियो कांफरेंस इंफ्रसेक्चर का विस्तार भी किया जा रहा है मुझे बताया गया है कि देश में डिस्ट्रिक कौट में अब तक एक करोड से ज़्यादा केसिस की सुनवाई वीडियो कांफरेंस की के जरिये हो चुकी है करीब करीब साथ लाग केस हाई कौट और सुप्रिम कौट में भी सुने गए है कौरोणा के समय हमने जिस विकल्प के तौर पर एड़प किया वो अब व्यवस्ता का हिस्सा बन रहा है इस बात का प्रमाड है कि हमारी न्याए व्यवस्ता न्याए के प्राचीन भारतिय मुल्यों के लिए भी प्रतिवद्द है और 21 सदी की रियालिटी के साथ बैच करने के लिए भी तयार है इसका स्रेख आप सभी महनुभावों को जाता है मैं आप सभी के इस प्रयासों की सरहना करता हूँ